नमस्कार साथियों easy easy life YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं कक्षा दस, राजस्थान का इतिहास और संस्कृति, जिसका आज हम दसवां चैप्टर करने वाले हैं, राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थल। और आप मानकर चलिए कि ये चैप्टर इस पूरी बुक का सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर आप मान सकते हैं कि इसमें से हमेशा कोई ना कोई एक ऐसा क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है राजस्थान के प्रत्येक ज़िले से। जो भी वहाँ की खास बातें हैं, जो भी वहाँ पर पर्यटन स्थल है, चाहे वो महल है, दुर्ग है, मंदिर है या और भी कोई दर्शनीय स्थल है, उन सब में से किसी न किसी के बारे में ज़रूर पूछा गया है पहले के आरपीएससी कंडक्टेड एग्जाम्स में। तो आइए शुरू करते हैं राजस्थान के प्रमुख पर्यटन स्थल। पर्यटन आज विश्व के सभी सबसे बड़े उद्योगों में स्थान बना चुका है। राजस्थान भी पर्यटन स्थलों की दृष्टि से एक संपन्न राज्य है, जहाँ हर वर्ष लाखों सैलानी आते हैं। आंकड़े बताते हैं कि भारत आने वाला हर तीसरा पर्यटक जो है वो राजस्थान ज़रूर आता है। राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में की गई। देखिए कितनी इंपॉर्टेंट लाइन है, राजस्थान में पर्यटन विभाग की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में हुई और उन्नीस सौ नवासी में इसे उद्योग का दर्जा दिया गया। आज प्रत्येक देश पर्यटन से विदेशी मुद्रा प्राप्त करना चाहता है और इस हेतु प्रचार प्रसार भी कर रहा है। राजस्थान सरकार भी इस दिशा में सराहनीय प्रयास कर रही है। राजस्थान को पर्यटन की दृष्टि से दस सर्किटों में बांटा जाना इसी का परिणाम है। यहाँ पर हम राजस्थान के कुछ महत्वपूर्ण स्थलों का अध्ययन करेंगे। जैसे हमने पहले भी पढ़ा था चैप्टर्स में कि राजस्थान की जो टैगलाइंस बनाई गई हैं उसमें कई तरह के टैगलाइंस बनाई गई हैं, जैसे पधारो मारे देश, अतुल्य राजस्थान, जाने क्या दिख जाए, कुछ ऐसे ही टैगलाइंस दी जाती हैं ताकि उससे पर्यटन जो है, पर्यटन को बढ़ावा मिल सके। तो सबसे पहले लेते हैं हम अजमेर ज़िले को। अजमेर में देखते हैं कि कौन-कौन से दर्शनीय स्थल हैं यहाँ पर। सबसे पहले देखिए अढ़ाई दिन का झोंपड़ा। अब इसके बारे में हम थोड़ी-थोड़ी डिटेलिंग भी पढ़ेंगे। मूल रूप से अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कह, कहलाने वाली इमारत जो है ये एक संस्कृत महाविद्यालय थी जिसे विग्रह राज चतुर्थ द्वारा बनाया गया था, लेकिन सुल्तान मोहम्मद गोरी के सेनापति ऐबक ने इसे मस्जिद में तब्दील करवा दिया। हिंदू और इस्लामिक स्थापत्य कला के इस नमूने को सुल्तान इल्तुतमिश ने और ज़्यादा सुशोभित किया। इसका नाम पड़ने के पीछे अढ़ाई दिन का झोपड़ा क्यों कहा जाता है? ये कहा जाता है कि इस इमारत को मंदिर से मस्जिद में तब्दील करने में सिर्फ अढ़ाई दिन लगे थे और इसीलिए इसका नाम अढ़ाई दिन का झोपड़ा कर दिया गया। आ, दूसरा ये मत भी आता है कि मराठा काल में यहाँ पंजाब शाह बाबा का अढ़ाई दिन का उर्स भी होता था, इसलिए इसका नाम अढ़ाई दिन का झोंपड़ा पड़ा। फिर एक ख्वाजा साहब की दरगाह। अजमेर में सर्वाधिक देसी विदेशी पर्यटक जो है वो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह पर मन्नत मांगने और मन्नत पूरी होने पर चादर चढ़ाने आते हैं। सभी धर्मों के लोगों में ख्वाजा साहब की बड़ी मान्यता है। दरगाह में तीन मुख्य दरवाजे हैं। मुख्य द्वार निजाम दरवाजा कहलाता है, जिसे हैदराबाद के नवाब द्वारा बनवाया गया था। फिर दूसरा दरवाजा आता है मुगल शाह, मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा बनाया गया शाहजहां दरवाज़ा और सुल्तान मोहम्मद खिलजी द्वारा तीसरा दरवाज़ा बुलंद दरवाज़ा बनाया गया। उर्स के दौरान दरगाह पर झंडा चढ़ाने की रस्म के बाद बड़ी देग यानी तांबे का एक बड़ा सा कड़ाव है, जिसमें 4800 किलो तथा छोटी देग में 2240 किलो खाद्य सामग्री पकाई जाती है, जिसे भक्त लोग प्रसाद के तौर पर बांटते हैं। श्रद्धालु अपनी मनोकामना पूरी होने पर भी इन देगों में भोजन पकवाते हुए बांटते हैं। सर्वाधिक आश्चर्य की बात है कि यहाँ पर केवल शाकाहारी भोजन ही पकाया जाता है। अच्छी बात है। फिर है आना सागर झील। यह एक कृत्रिम झील है जिसे राजा अजय पाल चौहान के पुत्र अर्नोराज चौहान ने बनवाया। इन्हें अन्ना जी के नाम से पुकारा जाता था। इन्हीं के नाम पर आना सागर झील का नाम भी रखा गया। इसके निकट दौलत बाग, मुगल सम्राट जहांगीर तथा पाँच बारह दरियाँ सम्राट शाहजहां द्वारा बनवाई गई थी। ये जो बारह दरी का जो निर्माण है, ये शाहजहां द्वारा करवाया गया था। खूबसूरत सफ़ेद मार्बल में बनी बारह दरियाँ हरे भरे वृक्ष कुंजों से घिरी हैं। यहाँ सुस्ताने और मानसिक शांति के लिए, रिलैक्स करने के लिए लोग जो है, पर्यटक जो है, आते हैं। फिर है मेयो कॉलेज। भारतीय राजघराने के बच्चों को, घरानों के बच्चों के लिए यह बोर्डिंग स्कूल हुआ करता था। अंग्रेज़ों के समय में रिचर्ड बार्क द्वारा 1875 में मेयो कॉलेज की स्थापना की गई। इस भवन का स्थापत्य इंडो सारसेनिक यानी भारतीय तथा अरबी शैली का अतुलनीय उदाहरण है। संगमरमर से निर्मित यह भवन अत्यंत आकर्षक है। फिर है सोनी जी की नसियाँ। 19वीं सदी में निर्मित यह जैन मंदिर भारत के समृद्ध मंदिरों में से एक है। इसके मुख्य कक्ष को स्वर्ण नगरी का नाम दिया गया है। इसका प्रवेश द्वार लाल पत्थर से बना है। अंदर संगमरमर की दीवारें बनी हैं, जिन पर काष्ठ की आकृतियाँ और शुद्ध स्वर्ण पत्थरों से जैन तीर्थंकरों की छवियाँ और चित्र बने हुए हैं। फिर है ब्रह्मा मंदिर। पूरे विश्व में ब्रह्मा का एकमात्र मंदिर पुष्कर में स्थित है। संगमरमर से निर्मित चांदी के सिक्कों से जड़ा हुआ लाल शिखर और हंस ब्रह्मा जी का वाहन की छवि वाले मंदिर में ब्रह्मा जी की चतुर्मुखी प्रतिमा गर्भगृह में स्थापित है। इसी मंदिर में सूर्य भगवान की संगमरमर की मूर्ति प्रहरी की भांति खड़ी है। इस मूर्ति की विशेषता यह है कि सूर्य भगवान की मूर्ति जूते पहने दिखाई दे रही है। अब देखिए सावित्री मंदिर। ब्रह्मा मंदिर के पीछे ऊँची पहाड़ी पर सावित्री मंदिर है, जो ब्रह्मा जी की पहली पत्नी थी। मंदिर तक पहुँचने के लिए सुविधाजनक सीढ़ियाँ बनी हुई है। ऊपर मंदिर चढ़कर ऊपर चढ़कर मंदिर से नीचे की ओर झील, मंदिर और रेत के टीलों का विहंगम दृश्य बेहद सुंदर दिखाई देता है। ऐसी किंवदंती है कि ब्रह्मा जी ने पुष्कर में अपना यज्ञ करने के लिए गायत्री से दूसरा विवाह किया था। इससे नाराज़ होकर पहली पत्नी सावित्री ने उन्हें श्राप दे दिया, जिसके फलस्वरूप पूरे विश्व में ब्रह्मा जी का केवल एक ही मंदिर है पुष्कर में। अब सावित्री मंदिर पर रोपवे की सुविधा भी उपलब्ध है। फिर है पुष्कर सरोवर। तीर्थराज के नाम से पुष्कर सरोवर सभी तीर्थ तीर्थ स्थलों का राजा कहलाता है। इस सरोवर में डुबकी लगाने पर तीर्थ यात्रा संपन्न मानी जाती है। अर्धगोलाकार रूप में 9 से 10 मीटर गहरी यह झील 500 से अधिक मंदिरों और बावन घाटों से घिरी हुई है। तो हमने अजमेर के कुछ दर्शनीय स्थल देख लिए हैं, जिसमें सबसे पहले हमने पढ़ा था किसके बारे में? सबसे पहले में हमने पढ़ा अढ़ाई दिन के झोपड़े के बारे में, फिर है ख्वाजा साहब की दरगाह के बारे में, आना सागर झील के बारे में, मेयो कॉलेज, सोनी जी की नसियाँ, ब्रह्मा मंदिर, सावित्री मंदिर और पुष्कर सरोवर। अब हम बात करेंगे अलवर ज़िले की। सरिस्का टाइगर रिजर्व। सरिस्का को 1 नवंबर 1955 को अभयारण्य का दर्जा दिया गया। उसके बाद उन्नीस सौ में इसे टाइगर रिजर्व का दर्जा प्रदान कर दिया गया। इसका वन क्षेत्र 1203 किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में है। बाघ के अलावा यहाँ पर विविध पशु पक्षियों की प्रजातियाँ जैसे नील गाय, लोमड़ी, जंगली सुअर, खरगोश, तेंदुआ, चीतल, सांबर, बंदर पाए जाते हैं। पक्षियों में जंगल बैबलर, बुलबुल, quail, crested serpent, eagle, red spurfowl, sand grouse, woodpecker आदि पाए जाते हैं। इन सब के बारे में हमने सिक्स क्लास में भी पढ़ा था। इसका एक पूरा इंडेक्स हमने बनाया हुआ है उन, उन चैप्टर्स में, तो आप वहाँ पर भी इसको देख सकते हैं। फिर है भानगढ़। सरिस्का वन्य अभयारण्य से 50 किलोमीटर दूरी पर भानगढ़ स्थित है। आमेर के महाराजा भगवान दास के पुत्र माधव सिंह ने अपनी प्रथम नगरी के रूप में भानगढ़ की स्थापना की थी। कालांतर में भानगढ़ के वीरान होने के संबंध में किंवदंतियाँ प्रचलित हो गई। भानगढ़ को भारत में सर्वाधिक रहस्यमयी स्थान होने का गौरव प्राप्त है। आज भी इस किले के खंडरों में सात मंजिला महल के अवशेष, सुव्यवस्थित बाजार दुकानें, सोमेश्वर महादेव मंदिर और गणेश तालाब नजर आते हैं। फिर है मूसी रानी की छतरी। मूसी रानी की छतरी के बारे में कोई सैकड़ों एग्जाम्स में पूछा गया है आरपीएससी के द्वारा। महाराजा बख्तावर सिंह की रानी मूसी रानी की स्मृति में इस छतरी की वास्तुकला में भारतीय व इस्लामिक शैली का मिश्रण दिखाई देता है। सफ़ेद संगमरमर से बनी इस छतरी में बारह विशाल स्तंभ और सत्ताईस अन्य स्तंभ है।
इसके आंतरिक भाग में भगवान श्री कृष्ण, श्री रामचंद्र जी, लक्ष्मी माता, सीता माता जी की छवियां चित्रित है। अरावली की पहाड़ियों से घिरी और सिटी पैलेस व सागर झील मंदिर के पास यह छतरियां शोभायमान है। महाराजा बख्तावर सिंह के जीवन संबंधी चित्रण भी इस छतरी में विद्यमान है। फिर है भर्तृहरि मंदिर। अलवर के लोक देवता भर्तृहरि एक राजा थे, ठीक है। उनके जीवन के अंतिम वर्ष यहीं पर बीते थे। महाराजा जय सिंह ने 1924 में भर्तृहरि के मंदिर को नया स्वरूप दिया था। मंदिर में एक अखंड ज्योत सदैव प्रज्वलित रहती है। यहाँ मुख्य मेला भाद्रपद की अष्टमी को लगता है, जिसमें बड़ी संख्या में श्रद्धालु बाबा भर्तृहरि की आराधना करने आते हैं। पास ही में हनुमान मंदिर, शिव मंदिर और श्री राम मंदिर भी स्थित है। फिर है सिलीसेढ़। अरावली के पश्चिमी छोर पर पहाड़ों के बीच सिलीसेढ़ झील स्थित है। अलवर से सरिस्का जाते समय 15 किलोमीटर की दूरी पर यह झील है। इसका निर्माण महाराजा विनय सिंह ने 1845 में सिलीसेढ़ बांध के रूप में करवाया था। स्थानीय नदी रूपारेल की एक शाखा को रोककर यह झील बनवाई गई थी। इस झील के किनारे हरी भरी वादियों के बीच मोती सच चमकता सिलीसेढ़ लेक पैलेस दिखाई देता है, जिसे राजस्थान पर्यटन विकास निगम द्वारा हेरिटेज होटल के रूप में संचालित किया जाता है। सिलीसेढ़ झील में पर्यटकों के लिए बोटिंग, बर्ड वॉचिंग की भी सुविधा है। सर्दियों में यहाँ विभिन्न प्रजातियों के पक्षी, पानी में तैरती बतखें और मगरमच्छ पर्यटकों का मन मोह लेते हैं। अब है बांसवाड़ा सुनहरे दीपों का द्वीपों का शहर। देखिए, जब REET 26 सितंबर को जब आयोजित की गई थी 2021 में, तब बांसवाड़ा का इसी सुनहरे द्वीपों का शहर का एक क्वेश्चन भी हमने पढ़ा था, आया था उसमें। माही बांध, माही नदी पर बांसवाड़ा से 18 किलोमीटर की दूरी पर संभाग का सबसे बड़ा बांध है, जिसमें 16 गेट हैं। बांध की कुल लंबाई 3.10 किलोमीटर है। वर्षा काल में जब यह पूर्ण भर जाता है तब सभी गेट खोलने पर जो दृश्य उत्पन्न होता है उसका नज़ारा अनुपम और मनोहारी होता है। इसे देखने को पूरे वर्ष सैलानी इंतजार करते हैं। यहाँ वाटर स्पोर्ट्स की असीम संभावना है। फिर है त्रिपुरा सुंदरी, इनके बारे में भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। बांसवाड़ा डूंगरपुर डूंगरपुर मार्ग पर 19 किलोमीटर दूर तलवाड़ा ग्राम के पास उमराई गांव में आ, स्थित माँ त्रिपुर सुंदरी का प्राचीन मंदिर है। मंदिर के उत्तरी भाग में सम्राट कनिष्क के समय का एक शिवलिंग स्थान होने से कहा जाता है कि यह स्थान कनिष्क के पूर्व काल से ही प्रतिष्ठित है। काले पाषाण की सिंह पर सवार अठारह भुजाओं वाली दिव्य आयुष विशाल प्रतिमा है, जो शक्तिपीठ के रूप में जानी जाती है। स्थानीय लोग इसे तरतई माता त्रिपुर महालक्ष्मी के नाम से पुकारते हैं, यानी कि त्रिपुर सुंदरी माता को तरतई माता भी कहा जाता है। मंदिर के समीप शिलालेख विक्रम संवत 1540 का लगा हुआ है। देश विदेश में प्रसिद्ध शक्तिपीठ माँ त्रिपुर सुंदरी आस्था का प्रमुख धार्मिक पर्यटन स्थल है। चैत्र व आश्विन नवरात्रों में हजारों की संख्या में श्रद्धालु अपनी मनोकामना हेतु यहाँ पर आते हैं।
अब है मानगढ़ धाम। राजस्थान के जलियांवाला बाग के नाम से मानगढ़ धाम बांसवाड़ा से पिचासी किलोमीटर की दूरी पर आनंदपुरी के समीप राजस्थान गुजरात सीमा की पहाड़ी पर है। यह स्थान आदिवासी अंचल में स्वाधीनता आंदोलन के अग्रज माने जाने वाले महान संत गोविंद गुरु की कर्मस्थली माना जाता है। ऐतिहासिक मान्यता है कि इस स्थान पर गोविंद गुरु के नेतृत्व में मानगढ़ की पहाड़ी पर सभा के आयोजन के द्वार दौरान अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ स्वतंत्रता की मांग कर रहे 1500 राष्ट्रभक्त आदिवासियों पर अंग्रेजों ने निर्ममतापूर्वक गोलियाँ चलाकर उनकी नृशंस हत्या कर दी थी। मानगढ़ धाम पर प्रतिवर्ष मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर मेले का आयोजन किया जाता है, जिसमें राजस्थान, गुजरात व मध्य प्रदेश से हजारों श्रद्धालु आते हैं। वर्तमान में इसे शहीद राष्ट्रीय शहीद स्मारक के रूप में विकसित किया जा रहा है। अब है अब्दुल्ला पीर की दरगाह। यहाँ पर मज़ार है इनकी अब्दुल्ला पीर की। यह बोहरा मुस्लिम संत अब्दुल रसूल की लोकप्रिय मज़ार है। शहर के दक्षिणी भाग में स्थित इस दरगाह को अब्दुल्ला पीर के नाम से जाना जाता है। हर वर्ष बड़ी संख्या में विशेषतः बोहरा समाज के जो लोग हैं दरगाह के उर्स में शामिल होने आते हैं। अब हम बात कर रहे हैं बारां जिले के बारे में। बारां जिले में क्या क्या चीज़ें फेमस है ये देखिए। सीताबाड़ी, सीता माता और <clears throat> लक्ष्मण को समर्पित यह मंदिर 12 से 45 किलोमीटर दूर है और ऐसी मान्यता है कि भगवान राम और सीता के दोनों पुत्र लव और कुश का जन्म यहीं पर हुआ था। इसमें कई कुंड भी हैं जैसे वाल्मीकि कुंड, सीता कुंड, लक्ष्मण कुंड, सूर्य कुंड आदि। प्रसिद्ध सीताबाड़ी मेला भी यहीं पर आयोजित किया जाता है। यह एक पिकनिक स्थल के रूप में भी प्रसिद्ध है। अब हम बात करते हैं शेरगढ़ किले की। शेरगढ़ किले के बारे में क्या क्या खास बात है। बारह से लगभग पैंसठ किलोमीटर की दूरी पर परवन नदी के किनारे स्थित शेरगढ़ किला सबसे लोकप्रिय पर्यटन आकर्षणों में से एक है। यह स्मारक शासकों हेतु सामरिक महत्व रखता था। अनेक वर्षों से विभिन्न राजवंशों के शासन में शेरगढ़ को अपना ना अपना नाम शेर शाह द्वारा कब्जा करने के बाद मिला। इसका मूल नाम कोशवर्धन था, यानी शेरगढ़ किले का असली नाम क्या था? कोशवर्धन था। लेकिन शेरशाह सूरी ने जब इस पर कब्जा कर लिया तो इस तब से इसका नाम शेरगढ़ किला पड़ गया था। फिर है रामगढ़ का भंड देवरा मंदिर। भंड देवरा मंदिर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। आ, शहर से 40 किलोमीटर दूर भगवान शिव को समर्पित यह मंदिर दसवीं शताब्दी का प्राचीन मंदिर माना जाता है। इसकी वास्तुकला की शैली खजुराहो शैली से मिलती जुलती है, इसीलिए इसे राजस्थान का मिनी खजुराहो भी कहा जाता है। एक छोटे तालाब के किनारे बसा यह मंदिर अन्य मंदिरों से अनूठा है। यहाँ प्रसाद के तौर पर एक देवता को मिठाई व सूखे फल चढ़ाए जाते हैं तो दूसरे के आराधना में मांस मदिरा प्रस्तुत किया जाता है। अब हम बात करेंगे किराड़ू मंदिर की, जो है बाड़मेर जिले में। बाड़मेर के दर्शनीय स्थलों को देखते हैं अब हम।
किराड़ू मंदिर की बात करते हैं सबसे पहले बाड़मेर में। थार के रेगिस्तान में चमकते लाल माणक जैसे मंदिर शहर से यह लगभग 35 किलोमीटर दूर है, जिन्हें अगर आप जाकर देखें तो देखते ही रह जाएँ। सोलंकी वास्तुकला शैली में उभरे कंगूरे स्तंभ और पत्थर पर बारीक नक्काशी का काम इस मंदिरों को विशिष्ट बनाता है। इन मंदिरों को भगवान शिव को समर्पित किया गया है। उल्लेखनीय है कि यहाँ कुछ मूर्तियाँ यथास्थान कुछ इधर उधर रेत के धोरों में बिखरी पड़ी हैं। यहाँ पाँच मंदिर है, जिसमें सोमेश्वर महादेव मंदिर सर्वोच्च कोटि का है। अब देखिए नाकोड़ा जी जैन मंदिर, ये भी बाड़मेर मंदिर बाड़मेर में ही है। यह भव्य जैन मंदिर बहुत सारे हमले सह चुका है। आलम शाह ने तेरहवीं शताब्दी में इस मंदिर पर हमला किया और इसे लूट कर लेकर गया, लेकिन भाग्यवश भगवान की प्रतिमा को नहीं ले जा सका था। गाँव वालों को इस हमले का आभास होने पर उन्होंने इस मूर्ति को गाँव में ही ले जाकर छिपा दिया था। शांति होने के बाद पंद्रहवीं सदी में प्रतिमा को वापस लाकर मंदिर में पुनः स्थापित किया गया। वैसे तीसरी शताब्दी में निर्मित इस मंदिर को कई बार पुनर्निर्मित किया गया है। यहाँ सबसे बड़ा मंदिर पार्श्वनाथ जी का है। रानी भटियानी मंदिर, भुआ सा के नाम से प्रसिद्ध रानी भटियानी एक हिंदू देवी हैं जो पश्चिमी राजस्थान और सिंध पाकिस्तान में पूजनीय है। बाड़मेर के जसोल गाँव में स्थित रानी भटियानी जी का मंदिर मुख्यतः ढोली जाति के लोगों द्वारा श्रद्धा से मनाया जाता है। यह रानी जैसलमेर के जोगीदास गाँव की राजकुमारी थी, भाटी राजपूत थी। राठौड़ राजा से शादी करके बाड़मेर आई, परंतु रा, राठौड़ राजा की बड़ी रानी ने तथा इनके पुत्र लाल सिंह को राठौड़ राजा की बड़ी रानी ने इन्हें तथा इनके पुत्र लाल सिंह को ईर्ष्यावश जहर देकर मरवा दिया था। अब है भरतपुर। भरतपुर में देखिए केवलादेव घना राष्ट्रीय पक्षी उद्यान, ये तो बहुत ही ज़्यादा फेमस है, बहुत बार एग्जाम्स में पहले क्वेश्चन पूछा जाता रहा है। घने वृक्ष, तालाब और शोरगुल से दूर यह स्थान पक्षियों के लिए स्वर्ग समान है। उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में संरक्षित पक्षी अभ्यारण्य, उन्नीस सौ पिचासी में विश्व धरोहर भी इसे घोषित किया गया। यहाँ हजारों की संख्या में विदेशी दुर्लभ पक्षी प्रतिवर्ष सर्दियों में आते हैं, अपने घोंसले बनाते हैं, प्रजनन करते हैं, गर्मी की शुरुआत होते होते वापस अपने देश चले जाते हैं। लगभग 230 प्रजातियों के पक्षी यहाँ पर देखे जा सकते हैं। अठारहवीं सदी के मध्य में भरतपुर के दक्षिण पूर्व में एक छोटे जलाशय के रूप में घना पक्षी विहार निर्मित किया गया था। आज इसे विश्व का सबसे शान ज़्यादा शानदार आकर्षक पक्षी विहार होने का गौरव प्राप्त है। यहाँ पर भारतीय सा, भारतीय सारस क्रेन, साइबेरियन क्रेन, जल मुर्गी, चीनी मुर्गी, heron, painted stork, cormorant, knob billed duck, white spoonbill, sand piper आदि विभिन्न प्रजातियों के पक्षी आते और विचरण करते हैं। लोहागढ़ किला।
नाम से प्रभावित करने वाला यह किला कई ब्रिटिश हमलों को सहन कर चुका है, सामना कर चुका है और अंततः ब्रिटिश सैन्य अधिकारी आर्थर वेल्सले ने इस पर कब्जा कर लिया था। इसका मजबूत गेट अष्ट धातु व लकड़ी के बने हैं। दुश्मनों से बचने के लिए इसके चारों ओर गहरी खाई है जिसमें पानी भर दिया जाता था। किले के अंदर सुंदर स्मारकों में कोठी खास, महल खास, मोती महल, किशोरी महल है। राजा सूरजमल ने मुगलों और अंग्रेजों पर विजय प्राप्ति पश्चात जवाहर बुर्ज और फतेह बुर्ज भी बनवाया था। अब हम बात करते हैं बंद बारेठा। यह भरतपुर के शासकों का पुराना वन्य जीव अभ्यारण्य है, जहाँ शिकार खेलने के लिए केवल शाही परिवार आते थे। अभी यह वन विभाग के अधीन है। महाराजा जसवंत सिंह ने अठारह सौ छियासी ईस्वी में, सॉरी, अठारह सौ छियासठ ईस्वी में यहाँ पर बंद बाँध का नाम निर्माण करवाया था, प्रारंभ करवाया था निर्माण, और अठारह सौ सत्तानवे में महाराजा राम सिंह ने इस बाँध का निर्माण पूरा करवाया। इस बाँध के निकट शाही महल महाराजा किशन सिंह ने बनवाया, जो कि अब भरतपुर के शाही परिवार की निजी संपत्ति है। बंद बारेठा में चौपाए जानवर के अलावा लगभग 200 से अधिक प्रजातियों के पक्षी विचरण करते हैं। अब देखिए गंगा मंदिर भरत का, भरतपुर का लोकप्रिय मंदिर है। राजपूत, मुगल और द्रविड़ स्थापत्य शैली का ये सुंदर मिश्रण है। यह मंदिर राजा बलवंत सिंह द्वारा 1845 में बनाना शुरू हुआ, जिसका निर्माण कार्य 90 वर्षों तक चला। उनके उत्तराधिकारी राजा ब्रजेंद्र सिंह ने इस मंदिर में देवी गंगा नदी की एक मूर्ति स्थापना की। ऐसी मान्यता है कि इसके निर्माण के लिए राज्य के सभी कर्मचारियों, समृद्ध महान लोगों ने एक माह का वेतन दान दिया था। यहाँ मुख्य आकर्षण भगवान कृष्ण, लक्ष्मी नारायण लक्ष्मी नारायण और शिव पार्वती की मूर्तियाँ हैं। गंगा सप्तमी और गंगा दशहरा के अवसर पर यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग आते हैं। भीलवाड़ा, जिसे वस्त्र नगरी भी कहा जाता है, यहाँ से देखते हैं क्या क्या चीज़ें दर्शनीय हैं। सबसे पहले है मेनाल जलप्रपात। भीलवाड़ा से 80 किलोमीटर दूर कोटा रोड पर नेशनल हाईवे 27 पर मेनाल अपने अलौकिक नैसर्गिक वैभव के कारण हजारों की संख्या में पर्यटकों को आकर्षित करता है। चारों तरफ जंगलों से घिरा मेनाल का झरना दूर दराज क्षेत्रों से आने वाले विदेशी पर्यटकों को भी आकर्षित करता है। 150 फीट गहरी में खाई खाई में गिरने वाली इसकी जलधारा बड़ी जोर की आवाज़ करती है और देखने वालों की नज़र वहाँ से नहीं हटती। मैनाल में शिवजी जी का अत्यंत सुंदर वैभवशाली मंदिर है। अब हम बात करते हैं मांडलगढ़ की। भीलवाड़ा से चौपन किलोमीटर दूर इस जगह का ऐतिहासिक महत्व रहा है। ये कई युद्धों का साक्षी रहा है। इतिहास प्रसिद्ध हल्दी घाटी युद्ध के दौरान मुगल सम्राट अकबर ने इसी स्थान पर डेरा जमाया था। मांडलगढ़ में लगभग आधा मील लंबा किला पहाड़ी के शिखर पर प्राचीरों और खाई की सुरक्षा के साथ अडिग है। माना जाता है कि किला बाल बालनोट राजपूतों के एक प्रमुख द्वारा निर्मित किया गया। इस किले में दो मंदिर हैं, एक भगवान शिव को समर्पित है, दूसरा भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। शाहपुरा।
भीलवाड़ा से 55 किलोमीटर दूर शाहपुरा कस्बा है। यह चार दरवाजे वाली दीवार से घिरा राम स्नेही संप्रदाय के अनुयायियों के लिए सन 1804 में स्थापित तीर्थ स्थान है। पूरे वर्ष देश भर से तीर्थयात्री इस मंदिर की यात्रा करने आते हैं। यहाँ पाँच दिन के लिए फूल डोल मेला के रूप में जाना जाने वाला वार्षिक मेला फाल्गुन शुक्ल शुक्ल मार्च अप्रैल में आयोजित किया जाता है। फूलडोल मेला शाहपुरा से रिलेटेड है, ठीक है, और ये फाल्गुन शुक्ल में माह में लगता है। शाहपुरा के उत्तरी भाग में एक विशाल महल महल परिसर है जो छज्जों, मीनारों और छतरियों द्वारा सुशोभित है। इसके ऊपरी भाग में रमणीय झील और शहर के सुंदर दृश्य को देखा जा सकता है। पवित्र स्वतंत्रता सेनानी केसरी सिंह, जोरावर सिंह और प्रताप सिंह बारहठ ये शाहपुरा से थे। और यहाँ पर क्या चीज़ और फेमस है? त्रिमूर्ति स्मारक, बारहठ जी की हवेली जो अब राजकीय संग्रहालय में परिवर्तित कर दी गई है। पीवणिया तालाब के यहाँ के अन्य महत्वपूर्ण आकर्षण है। शाहपुरा प्रारंभिक तौर पर फड़ चित्रकला के लिए भी जाना जाता है। अब करते हैं बूंदी। बूंदी कुंड और बावड़ियों का शहर कहा जाता है। तारागढ़ फोर्ट की बात करते हैं। राजपूत शैली में 1345 ईस्वी में निर्मित यह कुल किला बूंदी का सबसे आकर्षक स्थान है। यह किला महल ऊंची पहाड़ी पर बने हैं। दुर्भाग्यवश जंगली झाड़ियों के बीच जीर्ण शीर्ण अवस्था में वर्तमान में है। इसकी सुंदरता का अनुमान इसके देवालय स्तंभ, शीर्ष मंडपों वाली छतरियां, वक्राकार छत, हाथी और कमल के रूप में सजी इनकी सुंदरता से लगाया जा सकता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चौरासी खंभों की छतरी बूंदी के महाराजा अनिरुद्ध सिंह द्वारा अपनी एक प्रिय सेवादार की स्मृति में बनवाई गई छतरी चौरासी खंभों पर टिकी है। यह एक प्रभावशाली सुंदर संरचना है जिसे पर्यटक इसकी कलात्मक नक्काशी जिसमें हिरण, हाथी और अप्सराओं का चित्रांकन है, इसके कारण बहुत पसंद करते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज आती है चित्र महल। ये भी कहाँ पर है? बूंदी में है। बूंदी का जो चित्र महल है किसी जमाने में बहुत शानदार बगीचों से भरपूर महल था जिसमें विभिन्न कलात्मक फव्वारे लगे हुए थे, बहुत से तालाब थे जिसमें विविध विविध प्रजातियों की तथा अनोखी विदेशी मछलियां हुआ करती थी। इस महल का नाम इसलिए चित्र महल रखा गया है क्योंकि इस की सभी दीवारों और छतों को बेहद सुंदर और आकर्षक पेंटिंग से सजाया गया है। अठारहवीं शताब्दी के दौरान बूंदी शहर मिनिएचर पेंटिंग्स बनाने वाले कलाकारों का गढ़ था और यहाँ के राजा सॉरी यहाँ के राजा मिनिएचर पेंटिंग्स को बहुत बढ़ावा देते थे, लघु चित्रों को। देवी देवताओं, युद्ध के दृश्यों, हाथियों, राधा कृष्ण के विभिन्न क्रियाकलापों के चित्र केवल इसी क्षेत्र की कला में ही देखने को मिलते हैं। चित्र महल में एक और चित्रशाला भी है जिसे महाराजा उमेद सिंह जी के आदेशों से बनवाया गया था। यह चित्रशाला चूंकि महल के एकदम अंदरूनी हिस्से में है, इसलिए यहाँ बनी पेंटिंग्स को सूर्य की रोशनी और मौसम की नमी से अभी तक कोई नुकसान नहीं पहुंचा है। कलाकारों द्वारा पेंटिंग्स को दी गई चमक और रंग आज भी अपने मूल रूप में मौजूद हैं।
अब है रानी जी की बावड़ी, ये भी बूंदी में ही है। क्वीन स्टेप वेल यानी कि राम, रानी जी की बावड़ी। सन 1699 में बूंदी के शासक राजा राव राजा अनिरुद्ध सिंह जी की छोटी रानी नाथावती द्वारा बनाई गई थी। इस बावड़ी का मुख्य द्वार आमंत्रण देता हुआ प्रतीत होता है। बहुमंजिला बावड़ी के तोरण द्वार पर गजराज के उत्कृष्ट नक्काशीदार अंकन है, जिसमें उनकी सूंड को अंदर की ओर मोड़ा गया है, जिससे ऐसा आभास होता है मानो हाथी बावड़ी से पानी पी रहा है। अब हम देखते हैं चित्तौड़गढ़ को। चित्तौड़गढ़ के बारे में देखते हैं सबसे पहले चित्तौड़गढ़ किला। सिसोदिया राजपूतों का गढ़ यह किला गंभीरी और बेड़च नदी के तट पर स्थित है। इस किले का निर्माण ऐतिहासिक तिथि पर मतभेद है। पौराणिक कथा के अनुसार इसका निर्माण पौराणिक युग में महाभारत महाकाव्य के एक पांडव नायक भीम द्वारा प्रारंभ करवाया गया। किले में बहुत से भव्य स्मारक है जिसमें कुछ समय की मार झेलकर जीर्ण हो रहे हैं। फिर है विजय स्तंभ। यह महाराणा कुंभा ने मालवा के मुस्लिम शासक को हराकर अपनी विजय का जश्न मनाने और उसे चिरस्थायी करने के उपलक्ष्य में 1440 में बनवाना शुरू किया, जो आठ वर्षों में निर्मित हुआ। शिल्पकला का अद्भुत नमूना विजय स्तंभ लाल बलुआ पत्थर और सफ़ेद संगमरमर से बनाया गया नौ मंजिला स्तंभ है। इसमें हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ अलंकृत की गई है। इसमें ऊपर जाने के लिए संकरी सीढ़ियों का रास्ता है। ऊपर जाकर बालकनियों से पूरे शहर का विहंगम दृश्य देखा जा सकता है। फिर है कीर्ति स्तंभ। यह विशाल स्तंभ जैन तीर्थंकर और महान शिक्षाविद आदिनाथ जी को समर्पित है। एक धनी व्यापारी जीजा बघेरवाल और उसके पुत्र पुण्य सिंह ने तेरहवीं शताब्दी में बनवाया था। यह 24.5 मीटर ऊँचा हिंदू स्थापत्य शैली में बना विजय स्तंभ से भी पुराना है। छह मंजिला स्तंभ में जैन तीर्थंकरों की और ऊपरी मंजिला में सैकड़ों लघु मूर्तियाँ शिल्पांकित की गई हैं। फिर है भैंस रोडगढ़ जिला, सॉरी भैंस रोडगढ़ किला। फिर है यह भव्य आकर्षक किला 200 फीट ऊँची सपाट पहाड़ी की चोटी पर चंबल और ब्राह्मणी नदियों से घिरा हुआ है। इस किले की सुंदरता से अभिभूत होकर ब्रिटिश इतिहासकार जेम्स टोड ने कहा था कि यदि राजस्थान में उन्हें, उन्हें जागीर संपत्ति की पेशकश की जाए तो वो भैंस रोडगढ़ को ही चुनेंगे। कोई सटीक जानकारी न मिलने के कारण इस किले के निर्माण के संबंध में कुछ स्पष्ट नहीं कहा जा सकता। हालाँकि यह किला दूसरी शताब्दी में निर्मित किया गया ऐसा माना जाता है। कई वंशों के अधीन रहने के बाद ऐसी मान्यता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने भी इस किले पर हमला किया था तथा यहाँ की सभी पुराने मंदिर और इमारतों को नष्ट कर दिया था। वर्तमान में इस किले को शाही परिवार द्वारा एक शानदार हेरिटेज होटल के रूप में संचालित किया जा रहा है। तीन तरफ़ नदियों से घिरे अरावली पर्वतमाला व घने जंगलों के बीच स्थित इस किले की खूबसूरती देसी विदेशी पर्यटकों को बहुत आकर्षित करती है।
अब हम बात करते हैं दौसा ज़िले की चांद बावड़ी आभानेरी। इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा गया जाता है। राजा चंद्र द्वारा स्थापित जयपुर आगरा सड़क पर आभानेरी की चांद बावड़ी दौसा ज़िले का मुख्य आकर्षण है। इसका नाम आभा नगरी था। आम बोलचाल की भाषा में आभानेरी हो गया। पर्यटन विभाग द्वारा प्रत्येक वर्ष सितंबर अक्टूबर में आभानेरी महोत्सव आयोजित किया जाता है। यह दो दिन चलता है। पर्यटकों के मनोरंजन के लिए राजस्थानी काल कला खाना और लोक कलाकारों द्वारा विभिन्न गीत व नृत्य के कार्यक्रम होते हैं। फिर है हर्षद माता मंदिर आभानेरी। दौसा से 33 किलोमीटर दूर चांद बावड़ी परिसर में ही स्थित हर्षद माता मंदिर को समर्पित मंदिर है ये। हर्षद माता यानी उल्लास की देवी, ऐसी मान्यता है कि देश देवी हमेशा हंसमुख प्रतीत होती है और भक्तों को खुश रहने का आशीर्वाद प्रदान करती है। अब देखिए धौलपुर में वन्य विहार वन विहार अभ्यारण्य है यहाँ पर। धौलपुर के शासकों के मनोरंजन के लिए यह अभ्यारण्य 24 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में बनाया गया था। यह अभ्यारण्य पर्यटकों को विशेषकर प्रकृति प्रेमी के आकर्षण का केंद्र यहाँ पाए जाने वाले सांभर, चीतल, नील गाय, जंगली सुअर, भालू, हाइना, तेंदुआ जैसे जीवों के साथ साथ विभिन्न वनस्पतियों का भंडार है। मचकुंड सूर्यवंशी साम्राज्य के चौबीसवें शासक राजा मचुकंद के नाम पर इस झील प्राचीन और पर्वतीय पवित्र स्थल का नाम रखा गया। ये शहर से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर भगवान राम से पहले उन्नीसवीं पीढ़ी तक राजा मुचुकंद के शाही कार्यकाल के रूप में रहा। प्राचीन धार्मिक साहित्य के अनुसार राजा मुचुकंद एक बार गहरी नींद में सोया था, तभी दैत्य काल यमन ने इन्हें अचानक उठा लिया, परंतु एक दैवीय आशीर्वाद से दैत्य जलकर भस्म हो गया। इसी कारण यह प्राचीन पर तीर्थ स्थल के रूप में माना जाता है। फिर है तालाब शाही। सन 1617 में यह तालाब शाही के नाम से मशहूर एक खूबसूरत झील शहजादे शाहजहाँ के शिकारगाह के रूप में बनवाई गई थी। धौलपुर से सत्ताईस किलोमीटर दूर और बाड़ी से पाँच किलोमीटर की दूरी पर यह झील राजस्थान की खूबसूरत झीलों में एक है। यहाँ पर सर्दियों के मौसम में कई प्रकार के प्रवासी पक्षी अपने अपने घोंसले बनाने के लिए आते हैं, जिसमें पेंटल, रेड कॉस्टेड पोच, बतख कबूतर आदि हैं। अब हम बात करेंगे डूंगरपुर ज़िले की बेणेश्वर मंदिर। सोम माही नदियों में डुबकी लगाने के बाद बेणेश्वर मंदिर में भगवान शिव की आराधना करने के लिए भक्तगण समर्पण के भाव से यहाँ पर आते हैं। इस अंचल के सर्वाधिक पूजनीय शिवलिंग बेणेश्वर मंदिर में स्थित है। सोम और माही नदियों के तट पर स्थित पाँच फीट ऊंचाई है स्वयं भू शिवलिंग शीर्ष से पाँच हिस्सों में बटा हुआ है। बेणेश्वर मंदिर के पास स्थित विष्णु मंदिर एक अत्यंत प्रतिष्ठित संत और भगवान विष्णु का अवतार माने जाने वाले माव जी की बेटी जनक कुंवरी द्वारा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में निर्मित किया गया था। कहा जाता है कि मंदिर उस स्थान पर निर्मित है जहाँ माव जी ने भगवान से प्रार्थना करते हुए अपना समय बिताया था।
माव जी के दो शिष्य अजय और वाजय ने लक्ष्मी नारायण मंदिर का निर्माण करवाया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अजय और वाजय कौन है, ये माव जी के शिष्य थे। इन मंदिरों के अलावा भगवान ब्रह्मा का मंदिर भी है। माघ शुक्ल पूर्णिमा फरवरी में यहाँ सोम व माही नदियों के संगम पर विशाल मेला लगता है, जहाँ दूर दूर के गाँवों शहरों से लोग और आदिवासी पवित्र स्नान करने और मंदिर में पूजा करने आते हैं। अब है गलियाकोट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस करता है हायर। गलियाकोट दाऊदी बोहरा समाज का पवित्र स्थान है। गलियाकोट दरगाह है यहाँ पर। डूंगरपुर से अट्ठावन किलोमीटर की दूरी पर माही नदी के किनारे स्थित गलियाकोट नामक एक गांव है। यह स्थान सैयद फखरुद्दीन की मज़ार के लिए जाना जाता है। ये एक प्रसिद्ध संत है जिनकी मृत्यु के बाद इन्हें गांव में ही दफन किया गया था। यह मज़ार श्वेत संगमरमर से बनाई गई है। उनकी दी हुई शिक्षाएं दीवारें पर, दीवारों पर सोने के पानी से उत्कीर्ण है। गुंबद के अंदरूनी हिस्से को खूबसूरत स्वर्ण पत्थरों से सजाया गया है, जबकि पवित्र कुरान की शिक्षाओं को कब्र पर सुनहरे पन्नों में उत्कीर्ण किया गया है। गैव सागर झील, यह गैव सागर भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनाता है अपना। इस झील के प्राकृतिक वातावरण और कोलाहल से दूर होने के कारण यहाँ बड़ी संख्या में पक्षियों का बसेरा है। रमणीय झील गैव सागर डूंगरपुर का एक प्रमुख आकर्षण केंद्र है। इस तट पर श्रीनाथ जी का मंदिर स्थित है, मंदिर समूह है। इस मंदिर परिसर में कई अति सुंदर नक्काशीदार मंदिर और विजय राज राजेश्वर मंदिर भी स्थित है। ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, विजय राज राजेश्वर कहाँ है? गैव सागर झील में है। अब हम बात करेंगे हनुमानगढ़ जिले की। तो सबसे पहले यहाँ देखिए कालीबंगा, ये सभ्यता थी यहाँ की प्राचीन। पैंतालीस सौ वर्ष पूर्व यहाँ सरस्वती नदी के किनारे हड़प्पा कालीन सभ्यता फल फूल रही थी। पुरातत्व प्रेमियों के लिए महत्वपूर्ण स्थान कालीबंगा हड़प्पा सभ्यता के अवशेषों की प्राप्ति स्थल के कारण प्रसिद्ध है। ये अवशेष 2500 ईसा पूर्व के हड़प्पा और पूर्व हड़प्पा युग से संबंधित हैं। कालीबंगा में खुदाई से हड़प्पा कालीन सील, मानव कंकाल, अज्ञात स्क्रिप्ट, तांबे की चूड़ियां, मोती, सिक्के, टेराकोट, सीप के खिलौने मिले हैं। यहाँ उन्नीस सौ तिरासी में स्थापित एक पुरातत्व संग्रहालय भी है, जिसे 1961 से उनहत्तर के दौरान हड़प्पा स्थल पर खुदाई से निकले अवशेषों के लिए निर्मित किया गया। यह संग्रहालय में तीन दीर्घाएं हैं, जिसमें एक दीर्घा पूर्व हड़प्पा काल है, शेष दो दीर्घाएं हड़प्पा काल की कलाकृतियों के लिए समर्पित है। तीसरा है, दूसरा है भटनेर किला। भटनेर भट्टी नगर का अपभ्रंश है, जो उत्तरी सीमा में प्रहरी के रूप में विख्यात है। भारत के सबसे पुराने किलों में से एक माना जाने वाला भटनेर किला जो है, ये हनुमानगढ़ <coughs> किला कहते हैं वर्तमान में, घग्गर नदी के तट पर स्थित है। किले का महत्व इस तथ्य से लगाया जा सकता है कि इसका उल्लेख आईने अकबरी में भी मिलता है। किले का निर्माण लगभग 1700 साल पहले जैसलमेर के राजा भाटी के पुत्र भूपत ने किया। तैमूर और पृथ्वीराज चौहान सहित कई शासी शासकों ने किला का पर कब्जे करने की कोशिश की। सदियों से कोई भी इस किले को नहीं जीत पा रहा था।
अंत में 1805 में बीकानेर के राजा सूरत सिंह ने भाटी राजाओं को परास्त किया और किले पर कब्जा कर लिया। अब हम बात करेंगे जयपुर शहर के बारे में, यहाँ क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले है हवा महल। बाहर की तरफ भगवान कृष्ण के मुकुट जैसा दिखाई देने वाला यह महल अनूठा है। 1799 में महाराजा सवाई प्रताप सिंह द्वारा बनाया गया यह पाँच मंजिला महल है। इसका डिज़ाइन वास्तुकार लालचंद उस्ता द्वारा तैयार किया गया। गुलाबी शहर का प्रतीक हवा महल बलुआ पत्थर से बना राजस्थानी वास्तुकला और मुगल शैली का मिश्रण है। इसकी दीवारें सिर्फ डेढ़ फुट चौड़ी हैं। नौ सौ तिरपन बेहद आकर्षक छोटे छोटे कई आकार के झोंके झरोखे हैं। इसे बनाने का मूल उद्देश्य था शहर में होने वाले मेले, त्योहार, जुलूस को महारानियाँ इस महल के अंदर बैठकर देख सकें। हवा महल गर्मी के मौसम में भी इन झरोखों के कारण वातानुकूलित रहता है। अब है आमेर महल। जयपुर से 11 किलोमीटर की दूरी पर कछवाहों की पुरानी राजधानी आमेर अपने किले और स्थापत्य के लिए पर्यटकों का मुख्य आकर्षण है। यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल है। पूर्व में कछवाहा राजपूतों की राजधानी आमेर महल ऊँची पहाड़ी पर स्थित है। यह हिंदू व मुगल शैली का सुंदर मिश्रण है। आमेर के महल का निर्माण पंद्रह सौ बानवे में राजा मानसिंह प्रथम ने दुश्मनों से मुकाबला और बचाव करने के लिए बनवाया था। आमेर का आंतरिक भाग लाल बलुआ पत्थर संगमरमर से बनाया गया। इसमें नक्काशी का कार्य, बहुमूल्य पत्थरों की जड़ाई, मीनाकारी का काम, पच्चीकारी, जगह जगह लगे बड़े बड़े दर्पण इसकी भव्यता को चार चाँद लगाते हैं। अब है जंतर मंतर। जयपुर के संस्थापक महाराजा जवाई जयसिंह द्वितीय, सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा बनाई गई पाँच खगोलीय वेधशालाओं में सबसे विशाल है जयपुर की यह वेधशाला। इसे जंतर मंतर कहते हैं। यूनेस्को द्वारा इसे विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है। इसमें बनाए गए जटिल यंत्र समय को मापने, सूर्य की गति व कक्षाओं का निरीक्षण, आकाशीय पिंडों के संबंध में विस्तृत विस्तार पूर्वक जानकारी देते हैं। फिर है जयगढ़ फोर्ट। सन 1726 में महाराजा जयसिंह द्वितीय द्वारा यह किला आमेर की सुरक्षा के लिए बनवाया गया था। इसमें शस्त्रागार, अनूठा शस्त्र संग्रहालय, तोपें बनाने का कारखाना, विश्व की सबसे बड़ी तोप जय बाण के कारण राजस्थान में आने वाला प्रत्येक पर्यटक जयपुर आकर इस तोप को जरूर देखना चाहता है। इस तोप को एक बार चलाया गया था तो शहर में 35 किलोमीटर दूर एक गड्ढा बन गया था जिसकी लंबाई 31 फुट, इस जयबान तोप की लंबाई जो है वो 31 फुट 3 इंच है और वजन 50 टन है। इसके 8 मीटर लंबे बैरल में 100 किलो गन पाउडर भरा जाता है। फिर है नाहरगढ़ किला। अंधेरी रातों में तारों की छांव में नाहरगढ़ किले से जयपुर शहर का विहंगम अभूतपूर्व और अद्भुत मदमस्त नज़ारा सारी दुनिया में कहीं और नहीं मिलेगा। शहर की रोशनी को देखकर लगता है मानो तारे ज़मीन पर उतर आए हैं। सन सत्रह में महाराजा जयसिंह के शासनकाल के दौरान इस किले का निर्माण किया गया, जो शहर का पहरेदार मालूम होता है। इस किले में बनाए गए माधवेंद्र भवन को ग्रीष्म काल में राज, महाराजा के निवास के रूप में काम में लिया जाता था। रानियों के लिए आरामदेह बैठक, राजाओं के राजा के कक्षों का समूह, आलीशान दरवाजे, खिड़कियों, महलों, खिड़कियों, भित्ति चित्रों से सजाया गया। नाहरगढ़ अतीत की यादों को शान से समेटे खड़ा है। अभी हाल ही में महल में एक स्कल्पचर आर्ट गैलरी भी बनवाई गई है। फिर है एल्बर्ट हॉल सेंट्रल म्यूज़ियम कहा जाता है इसे। 1876 में प्रिंस ऑफ़ वेल्स ने इसकी आधारशिला रखी थी। इसका नाम लंदन के एल्बर्ट संग्रहालय के नाम पर रखा गया था। सर स्विंटन जैकब द्वारा इसका डिज़ाइन बनाया गया था। इंडो सारसेनिक यानी कि भारतीय अरबी स्थापत्य शैली के आधार पर इसका निर्माण करवाया गया। रामनिवास बाग के बीच में अल्बर्ट हॉल की अभूतपूर्व और मनोहर मनोहर इमारत जो है हर मौसम में पर्यटकों को आकर्षित करती है। इसमें जयपुर कला विद्यालय, कोटा, बूंदी, किशनगढ़ और उदयपुर शैली के चित्रों का, लघु चित्रों का बड़ा संग्रह है। फिर है गलताजी। गलताजी जयपुर का एक प्राचीन तीर्थ स्थान है। गालव ऋषि की तपोस्थली है। गलताजी में स्थित कुंड स्नान में धार्मिक महत्व रखते हैं। तीर्थ यात्री यहाँ पवित्र स्नान हेतु आते हैं। इस स्थान में मंदिर मंडप और पवित्र कुंड है। गलता जी आने के कारण आगंतुक पहले राम गोपाल जी मंदिर परिसर में आते हैं, जिसे स्थानीय लोगों द्वारा बंदर मंदिर कहा जाता है। इसे ये नाम यहाँ पाए जाने वाले बंदरों के एक बड़े समूह की वजह से मिला है। हरियाली का खूबसूरत नज़ारा उछलते कूदते बंदर क्षेत्र के खुशनुमा माहौल में इजाफा करते हैं। पहाड़ी की चोटी पर सूर्य देव को समर्पित एक छोटा मंदिर है, जिसे सूर्य मंदिर कहा जाता है। दीवान कृपाराम द्वारा निर्मित ये मंदिर शहर के लोगों के लिए पूजनीय है। फिर है ईसर लाट, जिसका दूसरा नाम सरगासूली है। शहर के बीचों बीच साठ फीट ऊँची भव्य मीनार ईसर लाट को स्वर्ग भेदी मीनार या सरगासूली भी कहा जाता है। राजा ईश्वरी सिंह ने सत्रह सौ उनचास में इस मीनार को एक एक शानदार जीत की स्मृति में बनवाया था। त्रिपोलिया गेट के निकट स्थित इस मीनार में अंदर की तरफ़ ऊपर जाने के लिए सीढ़ियाँ बनी हैं, जिनसे चढ़कर ऊपर से जयपुर का विहंगम दृश्य दिखाई देता है। फिर है गोविंद देव जी का मंदिर। श्री गोविंद देव जी की आकर्षक प्रतिमा सवाई जय सिंह वृंदावन से जयपुर लाए थे, जो यहाँ पूरे सम्मान से शहर के परकोटे में स्थित श्री गोविंद देव जी मंदिर में है, स्थापित किया गया था। इसको शाही परिवार और स्थानीय लोगों द्वारा पूजनीय गोविंद देव जी में सात झांकियों के माध्यम से दर्शन की समुचित व्यवस्था की गई है। तो आज के लिए इतना ही। इस ये चैप्टर क्योंकि अभी बहुत बड़ा है तो इसका एक और पार्ट हम लेकर जल्दी आएँगे। तो अभी के लिए इतना ही। हार्दिक धन्यवाद, आभार।